Hello Everyone, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले मैं स्टाफिंग के ऑलरेडी छः वीडियो डाल चुका हूँ, ये सातवां वीडियो है नियुक्तिकरण यानी स्टाफिंग का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में जो हमें सबसे पहले पढ़ना है वो पढ़ना है कि प्रशिक्षण और विकास यानी कि ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में क्या अंतर होता है। तो पहले दोनों की डेफिनेशन के बारे में पढ़ लेते हैं। क्या कहता है कि <clears throat> जो हमारा प्रशिक्षण होता है यानी कि जो हमारा ट्रेनिंग होती है वो हमें किसी स्पेसिफिक काम को करने का क्या करती है, एबिलिटी प्रदान करती है, कौशल प्रदान करती है। जबकि जो डेवलपमेंट होता है वो आपको ओवरऑल अच्छा बनाता है, यानी आपके सभी क्षेत्र में सभी एस्पेक्ट्स में आपको अच्छा बनाता है। अगर उद्देश्य की बात की जाए तो इसका उद्देश्य उसके वर्तमान कार्य में यानी कि जो उसका प्रेजेंट वर्क है उसमें उसकी नई एफिशिएंसी दिलवाना है, एफिशिएंट बनाना है। जबकि जो विकास होता है उसका संबंध भावी कार्यों यानी कि फ्यूचर की जो वर्क है उसके लिए क्षमताओं और कुशलताओं का विकास करना, यानी कि आपकी एबिलिटी और आपकी एफिशिएंसी का डेवलपमेंट है जो फ्यूचर के काम है, नॉट प्रेजेंट, फ्यूचर। तो यानी ये प्रेजेंट में काम करता है और ये फ्यूचर में काम करता है। देन विधियों की अगर हम बात करें यानी कौन कौन से मेथड होते हैं, तो ट्रेनिंग का कार्य जो है वो तो ट्रेनिंग के जो कई सारे मेथड होते हैं उसके द्वारा किया जाता है। जबकि डेवलपमेंट जो है उसके लिए हमारे डेवलपमेंट सेमिनार्स होते हैं, आ, आ, सम्मेलन होते हैं और भी कई जैसी सारी विधियां हैं। वैसे बेसिकली मीटिंग्स हो गई, सेमिनार्स हो गए, ये चीज़। पहल यानी कि आप जब अपना स्टेप लेना चाहते हैं, आप कुछ एक्साइट इनोवेट करना चाहते हैं या कुछ पहला एक स्टेप लेना चाहते हैं, तो अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षण देने के लिए अधिकारी द्वारा पहल की जाती है। यानी कि जो मेन मैनेजर होगा वो पहल करेगा कि भैया मुझे ट्रेनिंग देनी है। जबकि अपनी उन्नति और विकास के लिए व्यक्ति स्वयं पहले पहल करता है। तो इसमें क्या होता है कि ये इंडिविजुअल है, ये मैनेजर है, तो इसमें मैनेजर पहल करता है, जबकि इसमें इंडिविजुअल जो है वो पहल करता है। पहला जो स्टेप है वो इसमें मैनेजर लेता है, इसमें इंडिविजुअल लेता है। अवधि की बात करें तो देखो सीधी बात है, जब <clears throat> कहते हैं आपका जो ट्रेनिंग है वो किसी स्पेसिफिक काम के लिए की जा रही है, तो स्पेसिफिक काम की अवधि क्या होगी, कम होगी। तो ये अल्प अवधि के लिए किया जाता है, जबकि ये लॉन्ग टर्म में होता है, ये शॉर्ट टर्म, ये लॉन्ग टर्म। नेचर, ये आपका जॉब फोकस्ड होता है, जबकि ये आपका कैरियर, ये कैशियर नहीं, ये कैरियर है, ठीक है। तो ये आपका कैरियर फोकस्ड होता है, ठीक है। स्तर की अगर मैं बात करूं तो ये नॉन मैनेजमेंट स्तर होता है, इसका मैनेजमेंट का स्तर यानी लेवल होता है। तो ये मैनेजमेंट लेवल पे होता है और ये नॉन मैनेजमेंट लेवल पे होता है। अब ज़रा इसके बारे में और पढ़ लेते हैं, ठीक है। क्या है, क्या दे रखा है हमें कि प्रशिक्षण किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए तकनीकी ज्ञान देने से संबंधित है। यानी कि आपको अगर टेक्नोलॉजी का या फिर आपको टेक्निक बताई जाती है किसी स्पेसिफिक कार्य को करने की, तो वो हमारा क्या कहलाता है, ट्रेनिंग कहलाती है। लेकिन विकास की अगर हम बात करें तो विकास एक व्यापक क्रिया है, यानी development is a large concept, larger concept, जो व्यक्ति को सभी क्षेत्रों में वृद्धि से संबंधित है। हमने ऊपर भी पढ़ा है कि ये आपके ओवरऑल डेवलपमेंट से संबंधित होता है, ये सारे एस्पेक्ट्स को लेता है। तथापि ये दोनों परस्पर संबंधित क्रियाएं हैं, बिल्कुल ये आपस में क्या होती है, रिलेटेड होती है, ये दोनों ही एक्टिविटीज आपस में रिलेटेड है।
प्रशिक्षण कर्मचारियों के कार्य कौशल सिखाने में सहायता करता है, जबकि विकास कर्मचारियों के दृष्टिकोण को विस्तृत करता है। यानी कि बेसिकली क्या है कि जो आप ट्रेनिंग लेते हो, ये ट्रेनिंग आपको न्यू क्या करता है, वर्क की एबिलिटी को सिखाता है, जबकि जो आपका डेवलपमेंट होता है ये आपकी अप्रोच को बढ़ाता है, आपके दृष्टिकोण को बढ़ाता है, ये आपके कॉन्सेप्ट्स को बढ़ाता है, ठीक है। इसकी विधियां है, तो विधियों की बात कर लेते हैं। तो विधियों में पहला आता है आपका ऑन द जॉब विधि। ऑन द जॉब विधि का मतलब कि आप काम कर रहे हो तभी सीख रहे हो, जब करो तब सीखो, यानी कि लर्निंग वाइल डूइंग, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहला क्या आता है हमारा परीक्षा परीक्षणार्थी प्रोग्राम आता है, यानी कि ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आते हैं। इसके अंतर्गत परीक्षार्थियों को किसी अनुभवी व्यक्ति के पर, पर्यवेक्षण में रखा जाता है, यानी कि जो भी हमारे कैंडिडेट्स हैं, परीक्षणार्थी है, यानी ट्रेनी है, ट्रेनी बोलता हूँ, जितने भी हमारे ट्रेनी है उन्हें एक एक्सपीरियंस सुपरवाइजर के अंडर रखा जाता है, जो उन्हें एक एबिलिटी जो है वो सिखाता है, जो उनके काम को सिखाता है, जो एसेंशियल एबिलिटी है वो सिखाता है, और वो कैसा काम करते हैं उसको नियंत्रित करता है, यानी एग्जीक्यूशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। परीक्षणार्थी को इसके लिए निर्वाह भत्ता भी मिलता है, यानी कि वो बेसिकली क्या करता है उसको इसके लिए कि भैया वो आ रहा है तो सब्सटेंशियल कह सकते हो आप उसे, इसे पैसे मिलते हैं, he get money for it. Train यानी ट्रेनिंग लेने के लिए भी उसे पैसे मिलते हैं, जिससे वह सीखो और कमाओ योजना का लाभ उठा सकता है, यानी कि अर्निंग वाइल लर्निंग का वो फायदा उठाता है। क्लियर। देन आता है हमारा संयुक्त प्रशिक्षण। संयुक्त प्रशिक्षण का मतलब होता है इंटर्नशिप। अब इंटर्नशिप कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो आप लोगों ने सुना ना हो अपने आसपास, फिर भी हम लोग पढ़ लेते हैं। इस विधि के अंतर्गत जो शैक्षणिक संस्थान होते हैं, जैसे कि आपने ICAI देखी हुई है या IIMA देखी हुई है, ऐसी जो हमारी एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशंस है, वो अपने छात्रों को व्यवहारिक ज्ञान देने के लिए औद्योगिक उपक्रमों के साथ समझौता कर लेते हैं, यानी कि वो कि भाई प्रैक्टिकल नॉलेज मिल जाए इंसान को, तो इसीलिए वो इंडस्ट्री से क्या कर लेती है, एक अपना एग्रीमेंट कर लेती है। जैसे कि चिकित्सक छात्रों को व्यवहारिक ज्ञान के लिए बड़े अस्पतालों में भेजा जाता है, जैसे कि बताया ना कि मेडिकल एक बार पढ़ लिया, फिर मेडिकल के बाद उन्हें एक साल दो साल का क्या करना होता है, इंटर्नशिप करनी होती है, जिसमें वो क्या करते हैं किसी हॉस्पिटल में जाके वर्क करते हैं और वहां से उनकी रिपोर्ट बन के आती है कि उनका काम कैसा था। देन आता है हमारा अभिविन्यास प्रशिक्षण। आप देख ही रहे हो कि ये थोड़ा सा बड़ा है तो आराम से पढ़ते हैं। ये प्रशिक्षण एक नए कर्मचारी को दिए गए प्रशिक्षण का एक प्रकार है, यानी कि जो भी न्यू आता है पर्सन, अगर कोई न्यू एम्प्लॉय आता है तो वो किस टाइप की ट्रेनिंग करता है, ये उसका एक टाइप है, जिसमें नए कर्मचारियों को अन्य कर्म व्यावसायिक परिवेश, नौकरी और व्यापार के साथ परिचित कराने के द्वारा संस्थान में शीघ्रता से स्थापित होने में मदद मिलती है। यानी इससे क्या होता है, कोई भी जो न्यू एम्प्लॉय आया है उसे हमारे बिजनेस बिजनेस एटमॉस्फेयर के बारे में, उसे अपनी जॉब के बारे में, उसे बिजनेस के बारे में इंट्रोडक्शन मिलता है। तो इससे क्या होता है, उसे स्टेबिलिटी मिलने में थोड़ा ज़्यादा आसानी होती है, वो ज़्यादा अच्छे से समझ पाता है वहाँ पे।
ठीक है, जैसे कि आपका जिट क्लासा वाला जो चैप्टर है, वाइल कटिंग द हेयर वाला, ट्वेल्थ क्लास का ही है ना, विस्टास का, उसमें क्या था, उसे पता ही नहीं था कि यहाँ पर क्या हो रहा है, खाने के लिए बेल का क्या हिसाब किताब है, बाल कटना, कपड़ा, उसे पता ही नहीं था, तो उसे बैठने में दिक्कत हुई थी, उसे वहां रहने में दिक्कत हुई थी। सेम वही चीज़ है यहाँ पर भी बोला कि अगर कोई इंसान आता है उसे हम आसपास से परिचित करवा देते हैं तो उसे वहाँ स्थापित होने में मदद मिलती है। प्रशिक्षण के इस प्रकार की अवधि कुछ घंटों से कुछ महीनों तक की हो सकती है, यानी ये फ्यू आवर से लेकर फ्यू मंथ तक हो सकते हैं। अभिविन्यास प्रशिक्षण वास्तव में नवांग, थोड़ी ज्यादा हिंदी है ना, नवागंतुक का समूहीकरण करने के लिए कंपनी के समग्र रणनीति, मानकों और प्रदर्शन आदि के लिए सुअवसर प्रदान करता है। यानी कि बेसिकली कुछ नहीं है, जो भी हमारे न्यू कमर्स आते हैं उन सबको इकट्ठा करता है, उन सब के लिए सेम पॉलिसी बनाता है, उनके लिए स्टैंडर्ड लाता है, स्टैंडर्ड के थ्रू हमें बताना है कि भैया एग्जीक्यूशन जो है उसी स्टैंडर्ड पे होनी चाहिए, और ये उसको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाता है। अगर ध्यान से देखा जाए तो समय और लागत की बचत करता है। बेसिक बात ये हो गई, क्योंकि हम ऑलरेडी उसकी स्टेबिलिटी की बात करें तो वो जल्दी सीख जाता है और वो अपना अच्छे से कर सकता है। देन हमारा आता है कार्य से परे प्रशिक्षण। कार्य से परे प्रशिक्षण जो है ये इसका एक ही टाइप दे रखा है इसके अंदर, मैं इसको हटा आ, मैं इसको हटा देता हूँ, तो यहाँ पे एक ही दे रखा है, इसको हटा रहा हूँ सॉरी, ताकि आप लोगों को क्लियरली दिख जाए। तो कार्य के से परे प्रशिक्षण का मतलब होता है आउट ऑफ द जॉब, कि आपको out of the job training लेनी है। तो परीक्षणार्थियों को काम से अलग एक अन्य संस्थान में प्रशिक्षण दिया जाता है, यानी कि एक अलग जगह रखी जाती है, है ना, तो वहां पर उन्हें ट्रेन किया जाता है। इसका मुख्य आधार क्या है, करने से पहले सीखना। उसका क्या है, करने के साथ सीखना, लर्निंग वाइल डूइंग। इसका क्या है, लर्न बिफोर डूइंग, ठीक है, करने से पहले सीखना। तो प्रकोष्ठशाला प्रशिक्षण यानी कि लेबोरेटरी ट्रेनिंग की बात हो रही है यहाँ पर। इसके अंतर्गत क्या होता है, जो भी हमारे न्यू एम्प्लॉय होती है उनको ट्रेनिंग लेने के, के उद्देश्य से, उनका ऑब्जेक्टिव होता है ट्रेनिंग लेना, एक अलग ट्रेनिंग सेंटर पे भेज दिया जाता है, एक अलग ट्रेनिंग स्थापना कर दी जाती है, वहां पर उन्हें भेज दिया जाता है। इस केंद्र में औजारों और मशीनों को इस ढंग से लगाया जाता है ताकि कारखाने जैसी परिस्थितियां उत्पन्न हो सके। यानी बेसिकली वो ये सारे काम करते हैं जिससे जैसा वो कारखाने में करने वाले हैं, अपने फैक्ट्री में करने वाले हैं, वैसा ही बनाया जाता है, एक मॉडल बनाया जाता है और वहां पर उनको काम सिखाया जाता है। सो एवरीवन, ये था हमारा छठा चैप्टर, ये कंप्लीट हो गया। इसके साथ मैं बहुत जल्दी आठवें चैप्टर के साथ कम बैक करता हूँ। एंड तब तक के लिए स्टे सेफ। एंड पूरी प्लेलिस्ट है अब तक ऑलरेडी तैंतीस वीडियो में डाल चुका हूँ, तो देखिए और अच्छा लगता है तो please like share and subscribe कीजिए। And thank you for your time.